सब्सक्राइब कीजिए सास पहू रेसिपीज को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाना न भूले आज हम बनाएंगे नीम्बू का चार जो बहुत हल्दी और टेस्टी है इसमें हम तेल बिलकुल भी नहीं डालेंगे इसमें अद्रक, लहसन, हल्दी और नीम्बू है ये सारे इंग्रेडिन्स हमारे हेल्द के लिए बेहत फाइदे मन है चलिए शुबू करते हैं हमारी रेसिपी नीम्बू का चार बनाने के लिए हमने लिया है आठ लीम्बू, पंद्रा लहसन की कलियां एक टेबल स्पून हल्दी, तीन टेबल स्पून अद्रक, दो टेबल स्पून नमक, एक कप नीम्बू का रस ये छे नीम्बू का रस है आठ से दस हरी बिर्च, उन्हें इस तरह कट करके लिया है नीम्बू को मैंने अच्छी तरह धो लिया है और अब मैं इनको काट लूँगे लीम्बू बारीक स्किन के हो, तो नीम्बू का चार बहुत अच्छा बनता है नीम्बू को इस तरह वेजिज में, इस तरह छोटे पीसिज में कट करेंगे सारे नीमू कट हो गए हैं अब हम इनको बॉल में ट्रांसफर करेंगे और आगे की प्रोसीजर करेंगे सबसे पहले हम डालेंगे नमक क्योंकि ये अचार है इसमें नमक ज्यादा डलता है वरना अचार खराब हो जाएगा अब इसमें जाएगा स्लाइस किये हुए अद्रक के पीसिस लहसुन के कलिया अब हम डालेंगे हल्दी यानि टर्मरिक ये सारी इंग्रेडियन्स को इस तरह मिक्स करेंगे अब हम डालेंगे ग्रीन चिलीज और फिर से टॉस करेंगे अंत में डालेंगे छे नीम्बू का रस या एक कप नीम्बू का रस ये स्टेप आप बिल्कुल स्किप मत कीजिए अब एक साफ चार में इस अचार को हम भर लेंगे और एक सेफ जगह पर रख देंगे इस अचार को धूप में रखने की जरूरत नहीं चार से पांच दिन में ये खाने के लिए रेडी हो जाएगा आप इस हेल्दी और सिंपल रसीपी को जरूर बनाएए और इस रसीपी को सभी के साथ शेयर कीजिए आप हमारे चैनल को लाइक खीजिए लें शेयर कीजिए और सब्स्क्राइब कीजिए झाल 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 झाल